हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में अपन रिव्यू करने वाले हैं 2024 लेटेस्ट मॉडल Honda Activa 110 cc deluxe variant का। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं इसकी on road price, mileage, features and top speed बारे में। तो वीडियो को पूरा वॉच करिए। अभी के टाइम पे अपडेट की बात करूँ तो E twenty and O D two का अपडेट आपको स्कूटर के अंदर देखने को मिल जाता है। इसकी ऑन रोड प्राइस की बात करूँ तो 93,000 का आपको स्कूटर ऑन रोड मिल जाता है जयपुर सिटी के अंदर। वीडियो को स्टार्ट करते हैं, इसकी फ्रंट प्रोफाइल से देखते हैं फ्रंट में आपको क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। Deluxe वेरिएंट के फ्रंट में आपको नॉर्मल से मिरर देखने को मिलते हैं कुछ इस तरीके के। जैसे ही आप इसकी की को ऑन करते हो तो फ्रंट में आपको जो एलईडी हेडलाइट देखने को मिलती है, लाइटें ऑन रहती है। इसके ऊपर एक तरफ को क्रोम का वर्क देखने को मिल जाता है, हेलोजन इंडिकेटर के साथ में आपको स्कूटर देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको फ्रंट से इसके अंदर देखने को मिलने वाला है। इसके फ्रंट में आपको होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिलती है स्टिकर के फॉर्म में। यहाँ पे आपको नंबर प्लेट माउंटर, नीचे की तरफ आपको क्रोम का वर्क देखने को मिल जाता है। इसकी साइड प्रोफाइल की बात करूँ तो इसके फेंडर के ऊपर आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है, जो नाइट वगैरह के लिए काफ़ी अच्छा फीचर्स मिल जाता है। इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। कॉम्बो ब्रेकिंग सिस्टम आपको स्कूटर के अंदर मिल जाता है। अगर आप इसके एक ब्रेक को अप्लाई करते हो तो दोनों ब्रेक एक साथ काम करते हैं। इसके फ्रंट में आपको 19 19 12 इंचेस के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको अलॉय व्हील का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। इसके टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आपको अलॉय व्हील का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो चलिए एक बार मैं आपको इसका डैशबोर्ड दिखा देता हूँ। सिंगल टोन कलर का डैशबोर्ड आपको फ्रंट में देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का स्पेस देखने को मिल जाता है। मेरी हाइट लगभग फाइव फीट सेवन इंच है, मुझे काफ़ी अच्छा स्पेस मिल रहा है। यहाँ पर आपको कैरी हुक देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके का। अब बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो इसके अंदर आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, इकोनॉमिक का sign, fuel gauge, check engine light, side stand engine का टॉप। एंड इसकी टॉप स्पीड की बात करूँ तो 85 किलोमीटर पर आवर्स की टॉप स्पीड मिल जाती है। साइड में आपको इंजन किल स्विच देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों एक बार मैं आपको इसका सीट स्टोरेज दिखा देता हूँ। इस बाइक की की को बैक प्रेस करते हैं, साइड में आपको बटन देखने को मिलता है, आप इसको प्रेस करते हो तो इसकी जो डिग्गी है ये ओपन हो जाती है। इसके अंदर आपको 18 लीटर की बूट स्पेस देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके के। यहाँ पर आप हेलमेट वगैरह ईजिली माउंट कर सकते हैं। छोटा मोटा और स्पेस आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। इसकी सीट हाइट की बात करूँ तो छह सौ बानवे एम एम की सीट हाइट आपको स्कूटर के अंदर देखने को मिल जाती है। अब बात लेते हैं इसके साइड प्रोफाइल की। इसके साइड में आपको पिलियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके का मैट कलर फिनिशिंग के साथ में स्कूटर देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको एक्टिवा की ब्रांडिंग मिलती है जो कि आपको थ्री डी क्रोम में मिलने वाली है। अब बात लेते हैं इसके इंजन की, तो इसके अंदर आपको 110 सीसी का एयर कूल इंजन आपको इसके अंदर मिल जाता है, जो 7.73 bhp की पावर जनरेट करता है एंड 8.19 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। इसके माइलेज की बात करूँ तो स्कूटर आपको 50 से 55 का माइलेज इजीली निकाल कर देता है। साइड में आपको किक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके कर्वेट की बात करूँ तो 107 केजी का कर्वेट आपको स्कूटर के अंदर देखने को मिलने वाला है। इसकी रियर प्रोफाइल में आपको थ्री स्टेप एडजस्टेबल सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं कुछ इस तरीके के। 130 mm के ड्रम ब्रेक आपको इसके रियर प्रोफाइल के अंदर मिल जाते हैं। इसके रियर में टायर सेक्शन की बात करूँ तो 1910 इंचेस के ट्यूबलेस टायर आपको इसके रियर प्रोफाइल के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। एक सौ बासठ एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको स्कूटर के अंदर देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसकी रियर प्रोफाइल की, तो इसके रियर में आपको सिंगल पीस ग्रेवल देखने को मिलते हैं, जो आपको ग्लॉसी कलर की फिनिशिंग के साथ में देखने को मिलने वाले हैं। कुछ इस तरह के नीचे की तरफ को होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करूँ तो साढ़े पाँच लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको E20 का बैज देखने को मिल जाता है। नीचे की तरफ को halogen tail light and halogen indicator आपको इसकी रियर प्रोफाइल के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो ये था 2024 लेटेस्ट मॉडल Honda Activa 110 cc deluxe variant के एक स्मॉल सर्वे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आते है वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे बाइक रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहें।